राधे राधे खमाखड़ी हुक्म friends, welcome to my channel. आज हम राजस्थानी पानी की मिर्च का अचार सीखेंगे कि राजस्थानी पानी की मिर्च का अचार कैसे डालते हैं। वो खाने में इतनी स्वाद होती है और अन्य मिर्चियों की अपेक्षा ये हाइट में थोड़ी छोटी होती है। इसका दर भी पतला होता है, जो ख़राब होने से मिर्चियों को, मिर्ची के अचार को रोकता है। ये तीन चार महीने तक हम स्टोर करके रख सकते हैं और आराम से सर्दी और गर्मी दोनों में खा सकते हैं। सबसे पहले मैंने पानी का भगोना लिया, उसको गैस पे चढ़ा दिया पानी को उबलने के लिए। जब पानी अच्छी तरह उबल गया, खोलने लग गया, तो हमने सारी मिर्च इसके अंदर डाल दी और एक मिनट के बाद में हमने गैस ऑफ कर दी और इस पर ढक्कन लगा दिया ताकि पानी ठंडा हो जाए अच्छी तरह। अब हमने सौंफ ले ली है। सौंफ को हम साफ़ कर लेंगे ताकि इसमें कोई अनाज का दाना तो नहीं है, क्योंकि अनाज का जो दाना होता है वह मिर्च के अचार को ख़राब कर देता है। अब हमने मेथी ले ली है। मेथी को भी हम चेक कर लेंगे कि इसमें कोई अनाज का दाना तो नहीं है, और जो कीड़े वगैरह भी होंगे बारीक छोटे-छोटे वो भी निकल जाएँगे। उसी तरह हमने राई भी ले ली है। राई में भी हम चेक कर लेंगे। राई की मात्रा हमें मेथी और सौंफ से डबल लेनी है। अब हम इसको एक मिनट तक रोस्ट कर लेंगे ताकि इसके अंदर जो नमी है वह निकल जाए। अब हम मिक्सी जार में इसको डालेंगे और इसको दरदरा पीस लेंगे। दरदरा पीसने के बाद हम इसको अलग प्लेट में निकाल लेंगे और इसमें नमक डाल लेंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं और इसको मिक्स कर लेंगे। अब हमें चेक कर लेना है कि मिर्चियों का पानी ठंडा हो गया है और हमें अलग प्लेट में सारी मिर्चियों को निकाल लेनी है और सारी मिर्चियों को बीच में से हम कट कर लेंगे। कट करने का एक दूसरा फ़ायदा ये भी है कि अंदर से कोई ख़राब तो नहीं है, वो भी हमें पता चल जाएगा। अब हम इसको अच्छी तरह से फुल भर लेंगे और इसको ऐसे बंद कर देंगे। ये खाने में इतनी टेस्टी होती है कि दोस्तों कि हम इसे रोटी, पराठा, ठंडी रोटी, दही रोटी, छाछ रोटी, गर्मी सर्दी दोनों मौसम में हम इसे खा सकते हैं। जब मैं इसे बना रही थी तभी मेरे मुंह में इसे पानी सा आने लग गया इसको देखकर, इसको बनाते टाइम। अब मैंने सारी मिर्चियाँ भर ली और ये बचा हुआ मसाला हम बाद में भी इसे काम में ले सकते हैं। अब मैंने एक डब्बा लिया है, एकदम सूखा डब्बा, साफ़ सुथरा होना चाहिए, बिल्कुल भी नमी होनी नहीं चाहिए। अभी धूप नहीं आ रही है इसीलिए हम इसे पंखे में सुखा लेंगे, वरना तो हम इसे धूप में सुखा लेते हैं। अब मैंने आधा नींबू इसमें निचोड़ कर डाल दिया है।
और इसमें ऊपर से एक चम्मच मसाला भी डाल दिया है और जो पानी था मिर्चियों वाला वो हमें फेंकना नहीं है, इसमें आधा गिलास वो पानी हमें डाल देना है, दूसरा पानी हमें नहीं लेना है। मिर्चियों वाला पानी जो हमने मिर्चियाँ उबाली थी वही पानी हमें इसमें डालना है और हमें एक दो दिन में इसे हिलाते हुए रहना है ताकि मिर्ची ख़राब ना हो। सर्दी बहुत है दोस्तों, घर में रहिए, स्वस्थ रहिए, खुश रहिए और मिर्चियों का आनंद उठाइए। Bye bye.